दोस्तों, आज मैं आपके साथ में गहरी नींद लाने का एक बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा शेयर करने जा रही हूँ। किसी किसी को ना अनिद्रा की समस्या हो जाती है, उन्हें रात में अच्छी तरीके से नींद नहीं आती और नींद अगर पूरी ना हो तो हम दिन भर थका थका सा महसूस करते हैं। ऐसे में यदि हम थोड़ा सा भी काम कर लेते हैं तो बहुत जल्दी थकान हो जाती है, क्योंकि ठीक से अगर हम नींद नहीं लेते हैं तो थकान नहीं जाती है। तो जो दोस्तों, जितना इम्पोर्टेंट हमारे लिए खाना होता है हमारे शरीर के लिए, उतना ही ज़रूरी हमारे लिए नींद भी होती है। तो नींद आने के लिए कोई दवाई वगैरह लेने की ज़रूरत नहीं है आपको। आप इस वाली रेमेडी को एक बार करके देखिए, आपको बहुत मीठी नींद आएगी। ये नुस्खा ऐसा नुस्खा है जो कि आपको नींद के साथ साथ और भी काफ़ी सारे फ़ायदे देगा। तो चलिए फटाफट से देख लेते हैं वो कौन सा नुस्खा है, लेकिन उसके पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो Please Susbcribe कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पे एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। तो उसके लिए आपको दोस्तों सबसे पहला लेना है दूध। एक गिलास दूध लिया मैंने। अब दूध को हम गर्म कर लेंगे। गर्म करने के लिए एक पतीले में दूध को हम डाल देंगे। अब दूध को आपको ज़्यादा नहीं, हल्का गर्म कर लेना है। दूध आप गाय का, भैंस का कौन सा भी ले सकते हो जो कि आपको आसानी से मिलता हो। अब दूध जैसे ही गर्म हो जाता है उसको एक गिलास में हम निकाल लेंगे। तो आपको लेना है यहाँ पर मीठा दूध। मीठा दूध बहुत ही बढ़िया होता है दोस्तों। हल्का सा मीठा दूध अगर आप पीते हैं सोते वक्त तो आपको नींद बड़ी अच्छी आती है। इससे आपको दूध के भी भरपूर फायदे मिलते हैं। अब जिनको अनिद्रा की समस्या है उनको थोड़ा सा मीठा यहाँ पर ज़्यादा डालना है। और ऐसा नहीं कि आपको इसको हमेशा कंटिन्यू रखना है, नहीं, आपको इसको सप्ताह भर तक आजमाना है, आपको उतने में ही इसका फ़ायदा मिल जाएगा। तो मीठा दूध कहने का मतलब यहाँ पे हमें शक्कर नहीं डालना है। मैं यहाँ पर मिश्री का इस्तेमाल कर रही हूँ, तो शक्कर का आप इस्तेमाल यहाँ पर बिल्कुल भी नहीं करेंगे। और मिश्री जो आपको किसी भी ग्रॉसरी शॉप में आसानी से मिल जाती है। मिश्री जो है दोस्तों शरीर के लिए हमारे बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। इसे आप धागे वाली मिश्री भी कह सकते हैं। क्या आप जानते हैं कि धागे वाली मिश्री से हमारा शरीर जो है वो स्वस्थ रहता है? क्योंकि ये जो मिश्री होती है ना, ये पोषक तत्वों से भरपूर होती है। इसमें प्रोटीन, फाइबर, कार्बोहाइड्रेट्स और आयरन पाया जाता है। अब मिश्री के साथ साथ आपको यहाँ पर घी भी लेना है दोस्तों। अगर आपको नींद ना आने की समस्या बहुत ज़्यादा हो रही है तो आपको यहाँ पर घी भी डालना है। अगर आपको ये समस्या कम है, यानी कि रात में केवल एक दो बार ही नींद आपकी खुलती है, तो आप दूध में केवल मिश्री मिलाकर लीजिएगा। लेकिन अगर आपको दवाइयाँ वगैरह खानी पड़ रही है, बहुत ज़्यादा समस्या है, नींद आती ही नहीं है, तब आप यहाँ पर घी का भी इस्तेमाल कीजिए। दवाई वगैरह आपको खाने की ज़रूरत नहीं है। इस वाले नुस्खे का इस्तेमाल कीजिए, आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। अगर आपके पास सॉलिड वाला घी है उसको पहले गर्म कर लीजिए और फिर आप उसका इस्तेमाल कीजिए दूध में। कम से कम एक डेढ़ चम्मच आप इसमें घी ज़रूर मिलाइएगा। तो घी आप कोशिश करें जितना शुद्ध घी लेंगे उतना ज़्यादा अच्छा आपको फ़ायदा मिलेगा। जिनको ज़्यादा परेशानी है, नींद नहीं आती है, वे लोग इसका पंद्रह बीस दिन तक इस्तेमाल करेंगे। ये करने से ना आपका पेट भी अच्छा रहेगा और आपको नींद में भी फ़ायदा मिलेगा। क्योंकि जिनको कब्ज़ की परेशानी होती है, अगर वे भी दूध में घी डालकर लेते हैं रोज़ाना रात में सोने से पहले, तो उनका कब्ज़ भी ठीक हो जाता है दो से तीन दिन में ही। तो इसे लेने से आपको गहरी नींद भी आएगी और साथ ही आपका पेट भी साफ रहेगा। तो बस गर्म दूध में इसको मिला लीजिए और इसको रोज़ाना सोने से पहले आप पी लीजिए। करके देखिए, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको ये जो रेमेडी है वो कैसी लगी। वीडियो यदि थोड़ी सी भी अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। हो सके तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में, ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।